हेलो दोस्तों, UBSC Hindi के online study platform में मैं निशान द्रिबाटी आप सभी कास्वागत करता हूँ दोस्तों, जैसा कि हम लोग जानद है जो हम लोग की 6 monthly करेंड फेर की स्रीज है उसमें अब तक हम लोग 5 classes के माध्यम से कुल 64 प्रश्णों पर चर्चा कर चुके थे 64 प्रश्णों पर हम लोग चर्चा अगले पिछले 5 classes में कर चुके हैं आगे हम लोग क्या करेंगे, आज के हमारी class में हम लो कुस्स करेंगे, कुल 18 नमबर तक के questions, कुल 80 प्रश्णों आज discuss कर ले जाएं ठीक है, समय के साथ इस तरह हम लोग आगे बढ़ते चलेंगे 5 दिन बाद मैंने 2 दिन का break लिया था, ठीक अगले 5 दिन तक फिर कक्षा continue रहेगी, 2 दिन की break रहेगी ठीक है यानि हम लोग क्या करेंगे, हफते में 5 दिन करेंट एफरी classes करेंगे तो आए हम लोग देखते हैं, आप से 65 नमबर कॉशन और मैं बता दू कि आज जब तक हम लोग 100 नमबर कॉशन डिसकस नहीं कर लेंगे मैं आप से पहले भी बोल दिया हूँ कि मैं इसकी quality कैसी है आप लोग छेक करते रहे हैं, उसके पासे 60 जब 100 नमबर कॉशन हो जाएंगे फिर मैं आपने रूपेस जरूर करूँगा कि इसको लाइब सब्सक्राइब और सेर करने का तो चलिए हम लोग देखते हैं 65 नमबर कॉशन को इसको ध्यान से देखते हैं, कह रहा है कि अभी महेंद्रगरी जो बायो स्पियर रिजर्व है इसकी अस्थापना का प्रोस्ताओं किस राजी सरकार में रखा है मद्यप्रदेश ने, असम ने, उडीसा ने या उत्राखन ने आपको बताना है कि कि किस राजी सरकार ने, जो है कि महेंद्रगरी बायो स्पियर रिजर्व के अस्थापना का प्रोस्ताओं रखा है तो ध्यान लगे दोस्तों, जो महेंद्रगरी बायो स्पियर रिजर्व है पूर्वी घाट पे इसको बनाया जाने का फैसला है पूर्वी घाट पे पूर्वी घाट पे पूर्वी घाट पे कौन सा राज इस्तित है तो यहां पे ध्यान से रखेंगे तो पूर्वी घाट पे इस्तित राज है उडिसा तो वह उडिसा राज है जहां पर क्या है कि यह म हम लोग आते हैं एक बात पाओ क्या मेहंद्र करी बायोस्पियर रिजर्व उडिशप का पहला बायोस्पीयर रिजर्व तो आंसर आता है नहीं जो उडिशा दोस्तों ध्यान देंगे उडिशा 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 को जो पहला बायो स्फियर रिजर्व है ज्यान देंगे जो उडिशा का पहला बायो स्फियर रिजर्व है पहला बायो स्फियर रिजर्व पहला बायो यहां पर इसे डेस्ट कर देते हैं स्फियर रिजर्व है उसका नाम क्या है? तो Odisha के पहले Biosphere Reserve का नाम है ध्यान देंगे आप लोग इसके पहले Biosphere का रिजर्व का नाम है Simlipal Simlipal इस तरह से पहले question का answer दिल गया और हम लोग घ्यान देदी है कि इसका जो दूसरा एक भाग था Simlipal उसको भी ज्यान से देख लिए उमीद करते हैं पहला number question आप लोगो समझे में आया होगा आए हम लोग देखते हैं next number question 66 आप लोग घ्यान देजें दोस्तों कि current affair का जो program हला इसका notes जरूर बनाईए जब तक आप लोग नहीं बनाएंगे तब तक क्या ना कि question से जुडाओ महसूस नहीं होगा notes बनाईए question से जुडाओ महसूस करिए मैं कोसिस करूँगा कि maximum question आपकी जो current affair की स्रीज मैं लेके आ रहा हूँ वहाँ से टकराने की maximum number आप question मैं टकराने की कोसिस करूँगा आप लोग को करना बस है कि इसकी प्रॉपर notes पयार के लिए notes जरूर बनाना है इस चीज का ध्यान रखना है ठीक और आप लोग GS में थोड़ी command बनाईए अगर आप लोग GS में GS की जो 125 questions बन रहे है अगर आप लोग यहाँ से 75 questions सही कर दिये तो मैं करेंग का प्रियास को रहे है कि 25 questions जो आ रहे है वो सही करा दो मैं पूरी कोसिस करूँगा 25 सही कराने की आपको यह 75 to 80 questions आपके जरूर सही करना है इसके लिए आप टेस्ट का मदद लिए कि आप लोग जो पढ़ रहे है उसको पढ़िए ही पढ़िए साथी साथ आप लोग टेस्ट का मदद जो है वो जरूर लेगे क्योंकि जब तक आप लोग अपना परिक्शन नहीं करेंगे कोई फैदा नहीं होगा GS करना का GS क्योंकि पेपर फ्रेक्शली है तो भूलता है आप एक्जाम में महसूस भी करते होंगे आप समझ नहीं पते होंगे कि एस AB में BC में अकसर दो ऑप्शन में डाउट आ जाते हैं और होता के नहीं वो ऑप्शन गलत ही हो जाता है तो आप लोग को करना क्या है कि बस कोसिस करें कि जो तैयारी है आप टेस्टरीच की मादर में तो उसको चेक करते रही है जो लोग UPSC हिंदी का टेस्टरी जॉइन करना जाते हैं वो लोग हमको जो हमारा contact number है अभी हम लोग उसको description box में दे भी देंगे साथी साथ क्या करें आप लोग 97111-43850 इस पर WhatsApp या टेलिग्राम करिएगा ज्यान दीजिए आप लोग कॉल करते हैं मैं देखता हूँ कि रोज मेरे पास 7-8 call पढ़े रहते हैं जिसको मैं उढ़ा नहीं बाता हू तो आप लोगों करना या है क्या है कि सीधे हमको WhatsApp या टेलिग्राम करना है आप लोग टेस्टरिच के लिए जो भी जानकारी हो मैं दे दूंगा आते हम लोग 66 नमर कॉशन जो की very important questions है आईए 66 नमर कॉशन देखते हैं 66 नमर कॉशन के रहा है कि रेतले जल विद्दूत पर corporation की परउजना है ठीक यह संजुक्थ परियुजना लिखा गया है परियुजना है सेकेंड बात नेशनल हाइड्रोलिक पावर कारप्रेशन यानि एच पीसी की परियूजना है तो पहला कर रहे है जम्मू और कास्मीर इस्टेट पावर डेवलप्मेंट कारपोरिशन की पर तुपराट दिशटेट पावर डेउप्मेंट कोरपोरेचं की पर्योजना है सजुख लिखा शाहरा है अब चुक्छी सबुANT निसरी हो गई सजुख आ टैकिंग निसनयोग पर यहां भी सजुख पुरी बर्ले परभर परयोजना लगी गई है même संभ भिवा औक जो और दोग मिल तो दो लोग मिल के-क हैं कि वह सीन्सें अमटनगी और गांट कहkol टो इसमेंस, तो इसमें नहीं है है इसकी जो participation है वो 51% है इस चुछ को ध्यान देंगे और जो ज्रेंट के कि है सो में से माइनस करेंगे तो 49% बची तो यह basic तत्यते उमीद करते हैं आप लोगों को समझ में आएंगे यह very important question है 100% chance question आएगा 100% chance यह question आएगा कि ज्यानवरों के लिए दुनिया का पहली कोविट-19 का टिका किस देश ने पंजिकरित किया है ठीक है किस देश ने पंजिकरित किया है यह very important question बन सकता है और आप लोगों के बीच में question बन कि आ सकता है तो आप अब दिखना है इसका answer देखने ना कि कौन सा सही है ठीक आए हम लोग देखते हैं हम लोग देखेंगे कि कहला कि जैनवरों के लिए दुनिया के पहला COVID-19 वेक्सीन का टिका किस देश ने क्या किया है कि पंजिकरित किया है तो इसका जो पहला नंबर है वो है रूस दूसरा है फ्रांस तिसरा है अमेरिका चोथा यूके पहला रू कारणिव refract को यह स्ट्षिए का नाम है कर द administration को यह स्ट्षिकय का नाम है अचा आप एक कोशिन मालपते यह भारत सरकार ने अभी तीसरे जो थौरब वैक्सीन है और सौरी गोवचОísid है और को वैक्सिन इसके ऐसे इक जो रशिया का सुतनीक है ईसको इसको चौटकरे चौधी वैक्सिन को भी हालरी में परमिशन दिये अपर इस चौधी है कि नाम हमको कमेंच बाक्स में बताईए ठीक? चोती वेक्षिन का नाम कमेंट बाक्स बताईए कि वो चोती वेक्षिन कौन सी है जिसको अभी हाली में पर्मिशन दी गई है और किस देश की है आते हैं हम लोग इसका तुसाय अंजर लोगों को बता चल गया इसका नाम भी मैं लिख देता हूं मिटाती हैं कारणी वेक को य अभी रस्यान इसको पंजीकृत किया है नेक्स शिस्टी एट नमबर कोशन ये ग्लोबल जिंडर गैप इंडेक्स के बारे में ये भी हंड़ेट परसंट चांस है कि आपकी एक्जाम में कोशन बन कि आएगा पहली बात तो यही बोला है कि ये विस्व आर्थिक मंच द्व वर्ल्ड एकोनॉमिक फोरम के लवारा इसको जारी के लाता है पहली बात एकदम सही है यानि इस्ट्रेग्मेंट वन सही बोला है इसमें ध्यान देगे को लुट 156 कंट्री सामिलते हैं और 156 रेंकिस क्या ही है एफजी यानि अफगानिस्तान क्या है ठीक है ग्लोबल बातु है समाओना बन रही कि उनसे साधी करना चाहा रहा उनकी तो आप कितने समझ सकते हैं कि जहां पर इस इसाब से फर्मान आने सुरू हो जाए वहां पर जेंडर करनी पड़ लही है तो जो ग्लोबल जंडर गेप है जो वहां एक जंडर गेप है उसकी अंदाज़ा अफ्गालिस्तान तो भॉय लाश्ट में तो अफगालिस्तान दॉच्ञ के अगशना उनक्थ हो थै만 यह कि पहले रंक पर कौन है तो कर रहा कि पाले र pasture इंग या सेकेंड पे आप दियान देंगे, फिनलेंड है, ठीक है, और थर्ड पे दियान देंगे, नौर्वेय है, नौर्वेय, यही से आपको नौर्डिक, जो नौर्डिक कंट्रियस हैं, उनका नाम बता दीजिए, चीक, मैं पहले बता भी चुका हूँ, आते हैं हम लोग आप अगल है कि हाल की दुन में भारत की भी एकोनोमी क्या है, डाउन चल लगा है, फिर भी गौर्वर्मेंट ने क्या किया है, वेक्सिनेशन को फ्री करने के उसस की है, और दखेंगे, मैक्समम लोग को फ्री लगी रहा है, अब वही जिसके पास पैसा है, जुनको लग रहा है, वो वो लाइन में लगना पसंद नहीं कर रहा है, वो जाके प्राइवेट में टीका लगवा रहा है, और बहुत अच्छी बात है, देखें, जिनके पास छबता है, मैं खुद भी बुरूगा भईया, वो लोग प्राइवेट से जाके वैक्सिन लगवा, एकदम, ठीक है, जिसमें उनको उनका पक्ष्ण होता है, ठीक, जैसे फॉर एक्जम्पल में बागव, देखें, सुसाइटी में, इस चीच को ध्यान देजागा, मैं दो मेर का टाम मेर हो, बगवास नहीं करूँगा, थोड़ा समय समझानी को इसस करूगा, सुसाइटी में दो तरह के लोग अच्छा, बात आती कि वैक्सिन लगवाने की छमता में, तो वैक्सिन लगवाने की छमता के कर हम लोग बात कर लें, तो अगर वर्तमान की एकोनोमी को देखते हो हैं, तो पचास परसें तो ऐसे लोग मेरा मानना है ही, जो वैक्सिन अपने पैसे के दम पे लगवा सकते है खासता पर जो government service में है जो अच्छे खासे private service में है या खुद का जो स्वरोजगार स्थापित की है और 50% का है ऐसे हैं जो रोजगी है रोजगी की मतब मुनरेगा में काम करते हैं दिहारी पर कहीं मज़दूरी करते हैं यह लोग vaccine के लिए नहीं चाप आएंगे या यह लोग कहां से 1400 पर के वैक्सिन लगवा पाएंगे अब कहना कि government का क्या है गौर्मेंट का क्या है social justice गौर्मेंट का क्या है social justice समाज एक तीन पर कि ना हम लोग प्रसावनम पर पढ़ दे भी है तो social justice का क्या है social justice की लिए क्या होगा कि social justice की policies government को लेकि आना पड़ेगा policy ताकि समाज में fair equality रहे समाज में fair कर रहेगा कि जिसके पास चमता है 1000 रुपे दे के वैक्सिन लगवाने का वह जा के लगवाने का फार्दा होगा होगा कि government को यहां से tax मिलेगा tax मिले कि government को घाटा नहीं होगा क्योंकि ध्यान दीजेगा अब हम लोग maximum focus की सको कर रहें भी हम दो दिखेंगे negative impact पड़ेगा तो foreign currency अगर हमारी कम होगी तो वह ही तो हमारे लिए challenge है ऐसे में अगर कुछ लोग जाके private से vaccine लगवा लेंगे तो government के पास क्या है लाको करोड के fund दिए गया है तो यह fund कहां से आ रहा है यह टेक्स से तो हम लोग टेक्स पेमेंट ही नहीं करेंगे economic activity पिछले दो साल से बंद चल लिए डेट साल से economic activity बंद रहेंगे तो government को एकडम टेक्स मिला बंद हो जाएगा तो होगा क्या ऐसे में जब government trade करेंगे negative trade करेगी मलब ब्यापार घाटा होगा अगर तो समझ सकते economic की क्या बेंड बचेगी तो इस बात का विरोध करना बिल्कुल मेरे मिश्याप से नजायज है कि government private sector में vaccination दे रही है अच्छी बात है मेरा तो मैंना 50 परसंट तो ध्यान दीजेगा कभी आप से पक्ष और विपक्ष इस मुद्द्य पे पुछे तो आप government के favor जाएंगे और मेरा माना यह बहुत सही रिड़ है कि private sector में vaccination को देना अब यहां भी बात है कि vaccination के लिए करना पड़ेगा तो जाएंग बते कि donate a vaccination fund की जो यह हुआ था बात यह IIM बैंग्लूरु की पहले IIM बैंग्लूरु की पहले स्विच को ध्यान देंगे आते हमों 70 नमबर कोशन पर है आथमा वेस्विट नैट्रोजन सम्मेरन कहा अजित क्या गया 70 नमर कोशन सत्तर नमर कोशन है कि 8 वेक्सीन नैट्रोजन पहल कहा अस्तापित क्या गया तो ध्यान देंगे तक हमारा आठमा वेक्सूं ने टोसं पहले में इप में आजूद किया एक एंब में अब अब कहा पर तो जर्मरी मैं भी बता देता हूं यहां पी बखी लिए 8 Kristen लेजिया यहां पे दो और तीन लिख लीजिया यहां पर एक लिख लीजिय। अब ध्यालों कनें इसमें आप स्वेस सि जुड़े करते में लिख रहा तो एक और तीन देखिए, यहां पर है, यानि option number 20 है वान लेगे, ठीक है यहां पर option में देना भूल गया था, इस सुच को ध्यान देगे, 72 number question, कहला कि महिला जाग गुरुप था, अभियान जो सम्मान है, यह किस राज सरकारतोरा आरम किया गया है, तो ध्यान देगे, अभी MP Government ने किया है, कि इस अभियान को श्टार्ट किया है, MPnorm Met, Moyment आपको बता है कि महिलाओं के साथ, यह अपराद के दिणों में, PCRB की रिपोर्ट बोलती है, NCRB के रिपोट बलती है कि जो महिला अपराद है जान देंगे जो महिला अपराद है उसमें बृद्धी देखी गई है महिला अपराद में क्या है? बृद्धी देखी गई है अब महिला अपराद में बृद्धी देखी गई है समाज की सक्रिय भूमिगा, जब तक समाज की सक्रिय भूमिगा या सक्रिय भागेदारी नहीं होगी, तब तक महिराओं के साथ चेलेंच को नहीं पले जा पाई हो गहार, जैसे फोर इस्ञांप्ल लेते हैं, अब्येmbl ये X तुम के इसमें जो बना देता है। लूसे बरी बाड़ी बास क्या है, मुद्ध के बीच में, जगड़ा के बीच में अदर कोई ने decentral काथ सीना घाया। अभी कहला कि आप ग्रामीर पुष्टूभी भी दखेंगे, अगर सपोस कि वाइफ और हस्बेंट जगड़ा कर रहा है, ठीक है, मार भी टो रही है, पती कि अगर इसको जूता जूता मारे, ठीक है, जितना जूता उखाल के मार पाए मार दे, अब सपोस, यहाँ पे बंदा यह है, इसने क्या-क्या, 100 नमर पे कॉल किया, और पुलिस की गाड़ी बुला दी, अब क्या है, पुलिस किसे पुचेगी, इसके बतनी से पुचेगी, कि भाया यह मारा है, यह तूरंद बोलेगी, कि नहीं यह नहीं मारा है, ठीक है, इसी को हम लोग बोलते है, पित्री स्तात्म समाश। आप सोचिए कि जिसके लिए इस ए ने रिस्क लेके सो नमबर पे कॉल करके पुलिस बलाया और इसके साथ अपना संबंद किया पड़ोसी का ख़राब कर लिया वही क्या कर यह मुगर जा रही है कि नहीं नहीं वहिया, इसने ऐसा कुछ नहीं किया, कोई दू कि जानते होंगी कि basically यही है, और समाज का भागीदारी ना होने के पिछा ही रिस्क है. का उद्गाटं उडी सामुदा है वह है उडी सामुदा है जिसको अभी हम 50 गजóg अब कारे हैं यह दिया है जिसको आहीं हमनों जस एक नमबर कॉश्net हो छे इसके ये क्या कह रहा है कि इसने 106 देशों की study किया है जानने कि 106 countries का study किया है और सबसे polluted share पाया है देश वाया बंगलादेश को ठीक है दूसरा पाया है अपना दूसरा बंगलगीर है पाठ और तीसरा पाया है हम खुद भारती भारत तो भारत की ranking कितनी है अप्षिन नमबर डीस का सही है अप्षिन नमबर डीस सही है थोड रहें के ध्यान देंगे आते हम लोग नेक्स नमबर क्वेशन पर कहरा है एक python नाम की मिसाल थी जिसका सफल परिक्षर किया है सफलता पूरत परिक्षर किया है लेकिन इसको विक्सित किस ने किया था इसराइल ने विक्सित कर रही है विक्सित को कर रही है इसराइल अब बत जाती है कि किस पिड़ी का यह मिसाल है ध्यान देना है कई ऐसा थो नहीं आप ध्यान देंगे करण 4,5,6,7 अभी थोड़ा सा ये 25 पेलो है इस चीस को ध्यान देंगे तो ये पाचवी की मिसाइल है पाचवी की जो जैनि इसको हम बiemandागे इसी के बोलते भी है 76 numbers question क्या गरा है इसको ध्यास के लेखते हैं कर रहा हाल ही में देश की अंतरिक्ष एजनसी किस देश की किस देश की अंतरिक्ष एजनसी का नाम दिखा है रोस कोमोस ठीक है रोस कोमोस ने अटलांटिक की जलवाई और पर्यावरण निगरानी के लिए Atlantic की जलवाई परियावरण निगरानी के लिए एक क्या है, एक उपग्रह चोड़ा है जिसका नाम है Architect M मैं फिर बोल देता हूं एक Space Agency जिसका नाम है Roskumos इसका नाम है Roskumos ये क्या कर रही है कि एक उपग्रह है जिसका नाम है Architect M इसका क्या कर रही है कहां पर Archetic की जलवाई और पर्यावरण की निगरानी है तो प्रकषेपड कर रही है और प्रकषेपड की कैसा कर रही है सफलता पूरुबक अब कर रहा है कि जो Archetic M है इसकी खुबी बता रहा है कि यह एक remote sensing संचार उपकर रहा है यह एक remote sensing संचार उपकर रहा है यह वासा architect M के बारे में एक सूचा नहीं एक fact दे रहा है अब आपको पूछ रहा है कि भाया जिए जो यह यह रोसकुमोस है यह किस देश की इसपेस एजनसी है किस देश की सबसे बड़ा के बड़ा जियान देगे दोस्तों एसिया का सबसे बड़ा केटल पार्क किस अपना का की गई है यह कोशन आपसे पूछ दिया है तो ध्यान देंगे एसिया कि सबसे बड़े केटल पार्क किस अपना आपकी तमिल्नाडू राजमिक की जा रही है ठीक अब ल हाली में क्या है भीहारी पुरसकार पहली बता है कि यह के के APIs wodaz Future की जायाता है एकदम सेह İşteop مदी जारी होगे के ना Bluetooth सभी होगे तो बिलकुल सभी अगली यहां पे देगा है दिया है कि तासलीम तासलीमा संघर्ष और साहित के लिए उनकी कृति है इसलिए दिया गया है तो बिल्कुल सही है ये भी तो यहां पर फैक्ट कितने है केके बिर्दा फॉन्डेशन दो हजार तीसमा मोहन कृष्ण बोहरा और इनकी जो पुस्तक है इसका तो यह चार यहां पर फैक्ट से याद रखेंग नन आफ दी एवर्फ ठीक है तो नन आफ दी एवर्फ इंगलीज गलत होगा देख ली ना ठीक है इंगलीज हम्रों सीखने तो लिंग मैटे है 79 नमबर कुष्ण ओर आज का लाश्ट नमबर कुष्ण ओका के रहा कि 20 थैरायट दिवस 24 मही को है विस्व औद्योगी जेव विल्टा दिवस 23 मही को है प्रवासी पक्षी दिवस 8 मही को है और बोधिक संपता दिवस 26 अपरेल को है बताना इक मेंसे कौन सा गलत निका या प्रवासी पक्षी दिवस 8 मही को बना जाती है और जो बोधिक संपता दिवस है वो 26 संपरल को बना जाती है तो उमीद करते एक बार क्यूक रिवीजर कर देते हैं दो में और आपको कुछ चीजे समझ बहाएंगी तो जो महीं भी बाइस्पेर रिजर्व है इसके स्थाप आपत्ती जान की है हाला कि 2017 में ही आपसे परमीशन मिल चुकी है ठीक है युवन के दोरह 2017 में ही परमीशन मिल चुकी है इसको इस्थापित करने की यहां भी द्यान देंगे जो 91% contribution है ठीक है वह NHPC का है 49% को JNK Development Corporation का है ठीक है आगे की COVID-19 का भी क्या है कि जानवरों के पर अफगानिस्तान पर है 156 भी इसकी रैंक है क्योंकी कूल 156 देसको ही काउंट किया गया है पहले रैंक पर आइसलेंड दूसरी रैंड पर फिंडलेंड तिसले पर नार्वे है नेक्स जो कोशिन था डोनेट आव वैक्सीन ठीक है यह पहल किसकी है तो यह आई-ई-एम बंगलूरू की है सिर्फ नेक्स्ट कोशिन मना था कि आटमवेसिव नैट्रोजन सम्मिनन कहा मना गया तो बर्ली में मना गया है रिलते जर्म विद्धूत पर योश्णा की बारे में जो नेक्स था यहां पर एक ही दोन्द की बात थी 850 बाकी त्यांद नहीं पर अगस्त 2017 इसको मैंने बताई दिया है सही है चीना तदी भी बना जा रहा है बिल्कुल सही है इस्वेंटी सिक्स नमर कोश्ण जो रोस को समस ठीक है रोस को समस मोस है यह बिसिकली स्पेस अजनसी किसकी रस्या किया है अभी इसने क्या है कि आर्गर्टिक एंड का एक उपगर है जिसका सफल्दा परो प्रिशेबढ किया है केटल पार्क का उद्गाटन अभी तमिलाडू में के जा रहा है बिहारी पुरसकार के जो है वो कृष्ण भोरा मौन कृष्ण भोरा को दिया गया है थीसमा बिहारी पुरसकार था इनकी कृति के लिए जिसका नाम है तस्रीमा संगर्ष और साहिती कि के विर्दा फाउंड दिवसे वो 26 अप्रेल गुना जाता है तो इस तरह से पूरी समरी थी उमेद करते हैं अपनों को समझ में आओगा तो अगर चीजे समझ में आई हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि चीजे अच्छी लगी ताकि हम लोग नेक्स अच्छे को सेलेक्ट करें दाने करता है तो